ये जो सामाजिक विषमता की बात है, वो गत कम से कम 2000 वर्षों से जो हम गलती करते चले आए, अधर्म को ही धर्म समझते आए, उसका परिणाम है। धर्म में तो कहीं ये बताया नहीं ऊंच नीच। धर्म के तो चार ही खंबे हैं, सत्य है, करुणा है, अंतर्बाह्य शुचिता है, और ये सब प्राप्त करने के लिए तपस्या है। पद्मश्री कामले जी ने आपको बताया, मन के अहम भाव के कारण विषमता है, ये बात बिल्कुल सही है। कुल का अभिमान, धन का अभिमान, बल का अभिमान, रूप का अभिमान हम लोगों को बाकी लोगों को हेय मानने को मजबूर करता है। जिनका अपना कुछ है नहीं, अहम भाव भी नहीं है, जो सत्य के साथ एकाकार हो गए हैं, ऐसे महात्मा जी सकते हैं समरसता को। और समरसता ये भाषण का काम नहीं है, ये जीने का काम है। गलत जीने की आदत को बदलकर सही जीना अगर करते हम तो समरसता आपको बतानी नहीं पड़ेगी, अपने आप समरसता उत्पन्न हो जाएगी। ये कैसे करना? प्रमुख स्वामी महाराज जैसे पहुंचे हुए संत उसको करते हैं। उनको लेना देना क्या था? उनको लेना देना यही था कि सृष्टि चलनी चाहिए, ये संतों का काम है, और इसलिए लोक संग्रह होना चाहिए। गीता में जो लोक संग्रह का कार्य कहा है वो उन्होंने किया। लोगों को उन्मार्गगामी नहीं होने देना, गलत रास्ते पर जाने नहीं देना, उनको सन्मार्गगामी बनाना। सन्मार्गगामी होने से अपने संकट अपने आप दूर हो जाते। संकट दूर करने के बहाने से संत हमको सन्मार्गगामी बनाते।